नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब तो ये भरती निकले हुई है कहाँ पर कारेलय प्रधान नयाधिस कुटम नयाले दूर्ग विज्जापन और इसके बारे में हम पूरी जानकारी आपको बताने वाले है और उसके साथ ही इसका जो फाम है ये कैसे सब्मिट होगा कैसे आपक गजी को दूर्गों का विवरंट तक है इसमें अनारक्षित दख त्रिशप्रानी कि अबताइन इसके श करेाल है किसी को फूर्षे ओको बीकलां भूब्यांग भुद्पूरुॉशैनिक लिए लागू है ये संख्या में कमीवरिती हो सकती है और जो आरक्षित पद है वह च्छतिगड के मूल निवासियों के लिए है महिलाओं के लिए आरक्षित पत के वल 36 गड़ राज्य के स्थानी निवासी महिला अभिरतियों के लिए ही लागू है भरती की पातरता है हम सरते हैं तो साहे ग्रेड 3 के लिए देख लिजिए वेतन इसका लिवल 4 है 19,500 जो की 21,000 के पास बनेगा सेक्ष्टिक यूगिता तो आपको इस नातक में 45% है रिजर्वेट के टेगरी हैं तो 40 है किसी विस्विदाले राज सरकार या केंद सरकार दारेक्ट हो प्रमाड पत्र होना चाहिए इसमें only DCA ही नहीं है इसमें BCA भी है और कई प्रमाड पत्र है इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना देया है आप ये देख लिजिएगा अभिरती के कम्प्यूटर में हिंदी टैपिंग की कती जो है 5000 की डिप्रिशन होना चाहिए जो 20 से 25 के पीम के वलगभग बनती है वहां चालक के लिए देख लिजिए तो पेमेंट वही है आठवी आपको उत्रेण होना चाहिए आपको पास LMB होना चाहिए और थात लाइट मोटर वहिकल ड्राइविंग के पास लाइसेंस होना चाहिए आदेशी का वहां के लिए देख लिए देख लिए तो इसके लिए भी योगिता आठवी है और सिवा का कार्य करने है तो अधिक योगिता अधारी जो अभी हरतियों के आविदन पत्रों पर विचार नहीं किया जाएगा इसी में पेंच है ना इसको नीचे जो है आविदन जब भरेंगे तो आपको बताएंगे अगर आपको किसी प्रकार से जो अनुभाव है तो यह जो है जरूर सनलग न करे इसके केस में आयू सीमा में पातरता की सर्कें तो आयू सीमा जो होती है एक जन्वरी 2013-2018 से 30 वर्स होना चाहिए और 36 गड़ के जो नागरिक है उनके लिए कितना है 40 वर्स है अधिक्तम छूट में 45 वर्स है अधिक नहीं होना आयू समंधी प्रवाणपत्र के लिए पांच वी आठवी हाई स्कूल हायर सेकंडरी की जो अंक्सूची माननी हो जाएगी तो किसी इसमें से कोई एक और यदि माल ये ड्राइवर के लिए डाल रहे हैं तो यही तो आपका सेक्षिक योगिता हो गया है और यही तो जन्मतिती प्रवाणपत्र हो गया है तो आपको और दूसरा डालने की जूरत है नहीं ही प्रापत आउयदन पत्तों के छटाई की प्रक्रिया और माप दंडो भरती कमिटी सब कमिटी द्वारा वर्णित किया जाएगा जो अंतिम होगा यदि किसी क्राणवस अभियरती को परिक्षा के सूचना विलम से प्राप्त होती है तो उसकी जिमेदारी कारलेग नहीं रह जिसका माप दंड नीचे बताए गया है अभियरतियों के संख्यादीक होने की सिदि में कौसल परिक्षा एक सिदिक पाली में ली जा सकेगा आवेदन पत्र प्रस्तूत करने की प्रक्रिया आप लोग इसी में सब गड़बड करते हो वो प्रिंटेड वाला आवेदन पत्र ले लेंगो इतना साहरा लिखा रहे ज्यौरत नहीं है भाई कोरा लो ना देखो क्या बोल रहा है आवेदी पाट का नाम अवेदिक कबर लिखा हो बस उसमें अपना पत्ता लिख रहा है का पता लिख रहा है ये जितना बोला हूद न करो ma दिनांग 31 जुलाई की संधिया 5 जोजे के उपरांद प्राप्थ होने राविदन पत्र उपर विचार नहीं कि जाएगा इस पर स्टेन ड्राप बाक्स में आपको डालना है किसी प्रकार से उसके उपर पता नहीं लिखना है जिससे वो पोस्ट में जाएगा सभी जो प्राप्तर है उसकी जो है अभी प्रति सलगन करना आवश्या कि इसका तातपर है स्वा प्रामाडिक है ने ठीक है निर्धारित प्रारूप में ही आपको अविदन भरना है जन्वति जी की सत्यता है तो ये वाला पहले हम पढ़ चुके हैं ऐसे अभियर्ति जो सास्किय अशलाची सेवा में संस्था रहते हैं उन्हें यह noc देना पड़ेगा no objection certificates ऐसे अभियर्ति जो एक सेधिक पढ़ती तो आवज़िदन करना चाहते हैं प्रिथक करें अगला है चैन प्रक्रिया तो चैन प्रक्रिया देख लिए सहाय ग्रेड तर अब भरतियों को बुलाए जाएगा कौसल परिक्षा के लिए और कौसल परिक्षा में इस तरह से आप उपस्तित हो जाएगे कौसल परिक्षा ली जाएगी कौसल परिक्षा में प्राप तंगों कैधार पर प्रामीट सुची त्यार की जाएगा अर्थात उपर जो भी आपने किया है उसा फालतो हो जाएगा ये प्रामेड सुची किसे बनेगी only causal परिशा में जो प्रापतांग है उससे ठीक है प्रतिक्षा सुची जो है एक अनुपात तीन में होगी और जो की एक वर्ज के लिए क्या होगी वैद होगी आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर इस सब चीज उत्रा इंपोर्टेंट नहीं है आगे बढ़ते हैं हम वहाँ चालक के पधेतु वहाँ चालक के पधेतु क्या होगा कौसल परिक्षा होगा पचास हंका और इसमें भी वही वाला बात है कि तीस लोगों से जादा लोग आउधन करते हैं तो अनुपाव के अधार पर प्रावेंट सुची तयार कर रिक्त पदों के तीस गुना परिक्षार्थियों को कौसल परिक्षा परिक्षा के लिये आमतर दिये जाएगा तो यहाँ पर जिसको ज़्यादा अनुभव रहेगा उसको पहला नंबर उसके बाद कम अनुभव उसके बाद कम इस प्रकार से कहना चीए एक मेरी लिष्ट बनाया जाएगा और उसके अधार पर जो है एक अनुपात तीस के हिसाब जो है कौसल परिशा में बूलाए जाएगा तो अगर आपके पस अनुभाव है तो जरूर ये डालिए और नहीं है तो कहीं से जोगाड कर लीजिए आदेसी का वाहक के लिए अप किसी प्रकार से चैन प्रक्रिया नहीं बनाई गई है वो बाद में सुझित की जाएगा ऐसा बोला जा रहा है और इसमें भी देखिए आदेसी का वाहक के लिए ज़ादा संख्या में दन प्राप्त होता है तो उनके पांचवी आठवी के प्रा कौसल परिक्षा जो है वो लेंगे और इनको भी साथ लिष्टेट करने के लिए वही चीज करेंगे ठीक है और कौसल परिक्षा में प्राब्त जो भी अंग है उसी के धार पर प्राइमेड सुची जो है तयार की जाएगी उक्त सुची के अनुसार जो है आदेश जारी किया जाएगा और प्रतिक्षा सुची में एक अनुपात तीन जो है लोगों का जारी होगा जो कि एक वर्ष के लिए वायत होगा अर्थात दो पद हैं मालिजेत दो तीय च्छे लोग को प्रतिक्षा सुची में देंगे आगे बढ़ते हैं ये दिख लिजी वही चीज मैंने गु जाएगा जाएगा इसका जो माडल को मैंने सारे लोगों को दिया है तो आप लोग देख लिजीगा वहन चालक के पधेतू तो ये भी पचास अंक होगा और इसमें ये पढ़ दिजिएगा वही चीज दोहरा रहा है प्रित्य फेरा से तो सब पचास अंस का है इधर दिखा जाता है तो सभी पचास अंक है आगे बढ़ते हैं आवकास के दिन में भी कारेलाय में रखे गए ट्राप बॉक्स में आविदन डाले जाके सकते हैं ये महत पुण है ना ये मैंने कई लोग को बोला है कि अवकास दिन में नहीं होता उसके लिए मैं च्छमा चाहता हूं काना चाहिए आगे बढ़ते हैं तो ये हो गया और चलिए आविदन प्रारूप हम कैसे भरेंगे तो आविदन प्रारूप एकदम जो बोला जा रहे है न उतना ही कीजिए ज़्यादा उसमें अपना दिमाग मत लगाई है मैं मूल बात वही कहता हूं ठीक है जितना ज़्यादा आप लिखें गिना उतना ज़र गलती होने की सम्मावना बढ़ती जाती है तो देख लिजए एक फोटो चिप का यह और फोटो में जो सिगनेचर होना चखहि ठीक है अब फोटो में देखो अवेदक का स्वाहस तक चरीच नविंतम पासपोर्ट साइज रंगीन फोटो चस्पा करें इसमें नाम दिनांग को करम मत लिखना भाई अवेदित पत का नाम है तो वहां चलाक पूरा नाम लिख दीजे हिंदी अंग्रिजी में इसमें किसी का गलत नहीं होता पिता पतिक नाम जन्मतिति अंको सब्दों आयू यह सब आप लोग कर लेते हैं क्योंकि इतना सारा करते आ रहे हैं यह सब चीज देख लिजीएगा भारा चुगा है ठीक है अब यहां पर देखें भृत्य फर्रास के पद हेतु पांचवी आठ्वी में प फंसरा है आप देखिए भृत्य और फर्रास पत है न केवल उसी के लिए आपको यहां पर इसको डालना है प्लियर और जो लोग भृत्य फर्रास पत के लिए नहीं डाल रहे हैं अर दूसरा एक और चीज आपको मैं बहुत जरूरी बात बताता हूं भृत्य और फर्रास प क्योंकि इसमें स्पष्ट बोला है कि बार्वी से ज़्यादा योगिर्था के लिए कोई विचार नहीं कि जाएगा तो आप यहां दस्वी ही डालो नो भाई तो यहां पा तो मुझे डालना ही नहीं है क्योंकि मैं तो वहां चालक में डाल रहा हूँ तो भाई यहीं पर सब लोग गल्ती करेंगे यह 13 से 17 जो कालम है वो केवाल व्रित्य और फर्रास पद के लिए हैं अगर उसमें से कोई और पद आप डाल रहे हो तो यह कालम आप बि लिखने की ज़ुरत नहीं है राश्टीता भारती इसमें अपना धारकाट से पतावता लिख लिजीगा यह सब जानते हैं रोजगार करे लेका जिवित पंजियन क्रमांग दिनांग तो यह आप लिख लिजीगा अपने जो भी रोजगार करे ले होगा उसमें से नाम तो ल आठवी का बरी है और कुछ नहीं चाहिए लगेगा आपको क्योंकि जन्व प्राणपत्र के लिए यही चीज़ बन जाएगा क्योंकि लिखा हुआ है पांचवी आठवी दसवी बार्वी कोई जो अंग सुची हो जन्व प्राणपत्र के लिए आपका काम आ जाएगा बस दोस्तित Kiya गया है तो फिर तो यहां पर तो कुछ होगा ही नहीं आपका कुछ डाल कलने वाला है ये यहीं यह लम्बीत होती यहां पर आपका जो भी धारा लगा है वो आप लिख दीजिए और किस न्याला में लम्बित है वो लिख लिख दीजिए याद रख刃 जब तक आप दोसी नहीं है न तब तक दोसी दो जब तक आप कर हो नहीं जाता है तब तक आपको किसी नियुक्ति गरह से कोई रोका नहीं जाएगा मोबाइल नमबर लिख दिजी अपना सलंगन प्रवाण पत्र की सुची तो आठवी उत्तिन प्रवाण पत्र जाती प्रवाण पत्र निवास प्रवाण पत्र रोजगार पंजियान प्रवाण पत्र आठवी अंग सुची ग्रेट से प्रतिसत में परिवर्तित पर ये ज़रूर आप डालिये न क्योंकि पता है कि बहुत सारे आविदन जाएंगे और साट लिष्टेट होगा तो यहीं पर सब फंस जाएंगे अगर माल जो ग्रेड A है ग्रेड A का मतलब है 85% तो अगर 20 जने का ग्रेड A है तो सबका 85% होगा और उस इतिने सबके डेटा बर्थ से जो है निकाल दी जाएगा अगर आपका माल जाए 87-88 है तो यह इससे नहीं पता चलेगा बलकि इससे पता चल जाएगा तो अगर आपके पास यह बनता है न तो जरू डालिए और नहीं बनता है तो बात अलग है ठीक है वहां चागन का आपका प्रावाण पतर जा लीजिए लाइट मोटर वहिकल घोषना की इसको पढ़ लीजिए तो यह जो सिगनेचर है यही मैं बोला था यह अलग अलग नहीं होना चीए सबसे महत्रपोन बात यही है इस्थान तो इस्थान वो है जहाँ पर जो है आप फां को भर रहे हो जैसे की आप अपने गाउं में भर रहे हो जैसे की लिख느े शुखरी-पाली उधारण के लिए आपका गाउं है और यहां फाम बार है तो वहीं लिख दीजे ना दिनांख है जिस देद में आपको फाम बार है जैसे आज है 10 जुलाई उधारण के लिए 10 जुलाई 2023 ठीक है यहाँ पर नाम यहाँ पूरा पता लिखे तो आहाँ पर नाम लिखे यह पता दोनों लिखेगा न और उसके साथ आप पता में पीन मत भोलिएगा अब लिफाफा में क्या लिखना है तो लिफाफा में आपको बहुत लंबा च्यावड़ा पूरा नहीं लिखना है भाई ठीक है लिफाफा में आपको केवल अकेवल आवेदित पद का नाम ठीक है जो कि वहांचलक है और वर्ग अन्य पिछड़ा और और कुछ मतलिगी है कारण देख लिजे यहां पर अपना पता क्यों लिखते हैं क्योंकि अगर आवेदन सही समय में नहीं पहुचा तो आपको रिटन हो जाएगा यहां पर कारेले का पता क्यों लिखते हैं क्योंकि वहां तक आवेदन पहुचना है अरे भाई आप स्वयम जो है जा रहे हो तो यहाँ पर आपके पते में रिटर्न होने का मतलब भी नहीं और आप डबा में डाल रहे हो तो यहाँ पर कारेले का पता लिखने का ज़वरत ही नहीं है ठीक है तो दोस्तो इस तरह से आप जो है फार्म सब्मेट कर लिजेगा फिर भी अगर आपको कहीं पर कोई समस्या हो रही है तो नीचे आप कमेंट कीजिएगा थांक्यू वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और वीडियो को सेर कर लिजे थांक्यू